बीजेपी चार सो पार के लक्ष को लेकर लोकसवा चुनाओ के विजए रख पर सवार है लेकिन कई राज्यों के सर्वे इस बार चौखाने वाले आ रहे हैं इसमें कुछ सियासी एलोट फेरों को जोड़ दिया जाए तो बिहार महराष्ट में इस्तिती ज्यादा चिंता जनक है और ऐसा ही समीकरन बीजेपी के लिए करनाटक और पश्यमंगाल को लेकर सामने आ रहा है नमस्कार मैं हूँ वजेवर्मा आज हम फिर से बात करेंगे लोकसवा चौनाओ में बीजेपी के नए टार्गेट चार सो पार की दरसल इस लक्ष को पाने के लिए बीजेपी ने एडी से चोटी का जोर लगा दिया है बीजेपी निरंतर चुनाओ से पहले अपने कुनबे को बढ़ाने में जोटी हुई है लेकिन जल्दबाजी में कुछ चौकाने वाले फैंसले ले रही है जिन से फायदा कम नुकसान ज्यादा होगा सबसे पहले बात करते हैं बिहार की तो यहां दिरंतर अपना जनाधार खोते जा रहे नितीश कुमार से बीजेपी ने हाथ मिला कर कई तरह के सवाल खड़े कर दिये है नितीश के एंडिये में शामिल होने के बाद तेजस्वी यादव का यहां कद अचा नक बढ़ गया है और यहां में तेजस्वी का काफी करेच है उत्मों के मंतरी रहते हैं यहां के लिए नोकरियां की घोशना और उनकी कारेश एली ने उन्हें बिहार का उदी अमान चेहरा बना दिया है तो कहीं न कहीं नितिश कुमार ने अपने सियासी चाल में इस बार बीजेपी को फसा कर अपनी बातें 16 सीटों पर तो मनवाली लेकिन नितिश से बीजेपी को इस बार फायदे से ज़्यादा नुकसान का अंदेशा है जेडियो को बिहार में 16 सीटा देने के बाद अब दूसरे घटक दलों को देने को शायद बीजेपी के पास कुछ बचा ही नहीं है ऐसे में बिहार में एंडिये के अन्य दल तूटने लगे हैं राष्टी लोग जन्शक्ती पार्टी के अध्यक्ष पश्पती पारस ने कैविनेट मंतरी पद से इस्तीफा दे दिया है इसके लावा चिराग पासवान या जीतन राम मांजी की पार्टी भी नितिश कुमार से खुश नहीं है मुकेश सैनी को कोई सीट नहीं दी गई है उपेंदर कुश्वाह को महच एक सीट दी गई है बिहार के अन्य क्षेत्री दल नितिश कुमार को पसंद नहीं करते हैं इसलिए उन्हें चुनाव में नुकसान उठाना पड़ सकता है महादलित और अती पिछडों का वोट नितिश को मिलने वाला नहीं है जे डी यू या नितिश कुमार एंडिये की कमजोर नब्ज बनते नजर आ रहे हैं इनके उमीदवारों को जीतने में मुश्किल नजर आ रही है दूसरा विपक्षी इंडी महागटवंदन को पप्पू यादव की चन अधिकार पार्टी के विले से बिहार में कुछ और रहत मिली है बीजेपी का दूसरा और चौकाने वाला फैसला महाराष्ट में लिया गया है महाराष्ट में बीजेपी ने महाराष्ट नवनिर्मान सेना मंसे के अध्यक्ष राजठाकरे से हाथ मिला लिया है अब राजनेतिक पंडितों का कहना है कि बीजेपी को इसकी क्या जरूरत थी उसकी कोई वज़े भी सामने नहीं आ रही पहली बात यहां कि राजठाकरे मौझूदा परिस्तिती में अपना जनाधार नहीं रखते उनके समर्थन में वोटिंग परसेंटेज महच 1.5 परसेंट है इसके अलावा अभी हाली के विधानसभा चनाव में उन्होंने 100 सीटों पर अपने केंडिडेट उतारे थे लेकिन केवल एक ही जगे जीत पाए बीज़ेपी को महराष्ट में राजठाकरे को शामिल करने का दूसरा नुकसान होगा वहारे रहने वाले बिहार और उत्तरपदेश के लोगों के वोट का एक दोर था जब मंसे के कारिकरताओं उन्हें इन लोगों के साथ बहुत जातियां की थी और इसी वज़े से जब राजठाकरे ने अयुद्ध्या में भगवान राम के दर्शन करने का प्रोग्राम बनाया तो यूपी के बहुबली ब्रजभूशन सिंग ने इस पर कड़ी नाराजगी चताई थी और कहा था कि राजठाकरे को गुस्ने नहीं दिया जाएगा ब्रजभूशन सिंग ने इस पर पूरे यूपी को हिला कर रख दिया था अब बात करते हैं अभी बीजेपी 400 पार के लक्ष को से कितना पीछे हैं दरसल जब बीजेपी ने पहली बार 2014 में 272 और दूसरी बार 2019 में 303 का भाहूमत हासिल किया था तो 2019 की बात कर लेते हैं उस वक्त परिस्तितिया अलग थी कई राज्ये थे जिन में भाजपा का स्ट्राइक रेट पिचार्ण में फिजदी से 100 पिजदी तक था बिहार इनमें सबसे मैत्पूर माना जाएगा 40 में से 49 सीटें बीजेपी को जाना से मिली थी महराष्ट को 48 में से 38 सीटें मिली थी वहीं करनाटक में 26 सीटें मिली थी पष्चममंगाल में 42 में से 18 सीटे बीजेपी को मिली अब कैच मेंट एरिया है वहा 한 इन चार राज्यों में सबसे पहले जैसी थे इस्तियां नहीं रही है इन चार राज़ों में बीजेपी की इस्थियां बिल्कुल पलेट गई है और बीजेपी इन राज़ों को लेकर खुद भी आशास नहीं है महाराष्ट में इस्तिति या है कि पिछले दो सालों में भाजपा लगी हुई है कि कैसे भी जोड तोड कर बीजेपी का दखल सरकार में रहे लेकिन विश्व सैना NCP जैसे दो बड़े दलों को तोड कर भी अब राज ठाकरे से हाथ मिलाना कोई ज़्यादा समझदारी का काम नज़र नहीं आ रहा है दूसरे और एकनाथ शिंदे की अगर बात करें तो उनकी ज़्यादा उपयोगता बीजेपी में नज़र नहीं आती है हाला कि भाजपा का लंबा चोड़ा कुनबा देश में खड़ा हो गया है लेकिन फिर भी चार सो पार के आंखड़े को चूने के लिए बड़ा संगर्श सामने नज़र आ रहा है फिलाल के लिए दीजेए जाज़त नमस्कार